सभी को सादर सेवा जोहार, जय शिवा, जय गोंडवाना। साथियों, मैं Hemlal Markam, जिला पंचायत सदस्य, जिला पंचायत उत्तर Bastar कांकेर। Gondwana Gantantra Party के एक कार्यकर्ता के रूप में आप सबके बीच में Gondwana Gantantra Party के विचारधारा को बताने के लिए आया हूँ। साथियों, Gondwana Gantantra Party का जो आंदोलन है, दादा हीरा सिंह मरकाम के के उनके जो विचारधाराओं के साथ साथ Gondwana Gantantra Party का बनाने का जो उद्देश्य था, यहाँ के मूल निवासी समाज को एक राजनीतिक पहचान दिलवाना, एक राजनीति में हिस्सेदारी के तहत एक अच्छा नेतृत्व प्रदान करना, ये दादाजी का उद्देश्य रहा है। और देश के आज़ादी के बाद से हम देखें तो आज जितने भी राजनीतिक संगठन हैं वो सभी के सभी आदिवासियों के नाम से, यहाँ के मूल निवासियों के नाम से राजनीति कर रहे हैं। और राजनीति करते करते उनके जो आ, मूल उद्देश्य हैं या आदिवासियों को जो संवैधानिक अधिकार है, इन सब पर भी आज वर्तमान में हम देखें पूरा देश में या छत्तीसगढ़ की बात करें तो आज जो आदिवासियों के संवैधानिक अधिकार है उस पर भी सही ढंग से इम्प्लीमेंट नहीं हो रहा है, सही ढंग से उसका परिपालन नहीं हो रहा है। या यूँ कहूँ मैं कि जितने भी राजनीतिक संगठन हैं, राष्ट्रीय राजनीतिक संगठन हैं, उन राजनीतिक संगठनों का जो मानस मानसिकता है, वो मानसिकता स्पष्ट होता है कि आदिवासियों के जो संवैधानिक अधिकार के तहत उनको जो एक विषय, एक प्रकार से जो अधिकार है उसका हनन किया जा रहा है। संवैधानिक संरक्षण जो मिला हुआ है संविधान की ओर से, उसका पूरी तरह से एक प्रकार से कहें कि आदिवासियों की जो आदिवासियत है उसको ख़त्म करने के लिए लगे हुए हैं। मसलन आज अगर हम देखें, हम लोग देश के तमाम कोनों में आज देखें तो आज आदिवासियों को जो जल जंगल ज़मीन के जो आंदोलन है, कई संगठन इस पर काम कर रहे हैं। उसके बाद भी हम अपने जल जंगल ज़मीन को नहीं बचा पा रहे हैं। आज अगर फिफ्थ शेड्यूल की बात करें तो फिफ्थ शेड्यूल में तो जो अधिकार है, आदिवासियों को जो अधिकार दिया गया है, वो अधिकार आज नगण्य दिखता है। आज हमारे ज़मीन पे औरों का कब्जा है, हम अपनी ज़मीन को संवैधानिक अधिकार, संवैधानिक ताकत के माध्यम से भी नहीं बचा पा रहे हैं। दूसरा, आज पेशा कानून की बात करें, वन अधिकार अधिनियम 2006 की बात करें, ये सा, सारे जो संवैधानिक व्यवस्था या कहें एक कानून बना हुआ है आदिवासियों के लिए, उस कानून का भी धज्जियाँ उड़ा रहे हैं वर्तमान सरकार। चाहे वो छत्तीसगढ़ की बात करूँ तो चाहे वो कांग्रेस का रहा हो चाहे भाजपा का। पंद्रह साल की स्थिति हम देख रहे हैं, आज वर्तमान में कांग्रेस का सरकार है और कांग्रेस के सरकार में भी हम देख रहे हैं कि आज हम जल जंगल ज़मीन के मालिक तो कह रहे हैं, सरकार भी कहती है, चाहे वो कांग्रेस का हो चाहे भाजपा का हो, सिर्फ चुनाव के एक साल पहले वो हमको अपना अधिकार दिलाने के लिए गांव-गांव रैलियां, गांव-गांव सभाएं करती हैं। दोस्तों, मेरा कहने का मतलब ये है कि हमको अपनी घर की राजनीति करना पड़ेगा, यानी हमको आज समझना पड़ेगा कि समस्या हमारा है तो समस्या का समाधान हमको करना है। यानी Gondwana Gantantra Party बनाने का उद्देश्य यही है कि आज हम अपने जल जंगल ज़मीन के साथ साथ एक सबसे बड़ा जो आज हमारे लिए खतरा है वो है हमारी रूढ़ी प्रथा, जिसके तहत हमको एक विशेषाधिकार कानून में आ, मिलता है, संविधान में हमको मिलता है। वो तेरह तीन का आज ख़त्म होने के कगार में हमारी अपनी पहचान, चाहे भाषा हो, संस्कृति हो, ये सारा पहचान हमारा ख़त्म होने के कगार में है। मुझे नहीं लगता कि मेरा सक्रिय रूप से राजनीति में दस साल होने को जा रहा है और दादा मरकाम अन्य Gondwana Gantantra Party की विचारधारा के चलते मैं देखा हूँ देश के तमाम जितने भी राजनीतिक संगठन हैं वो तेरह तीन का का के ऊपर कोई काम नहीं कर रहे। अन्य हमारी जो रूढ़ी प्रथा है उस पर हम कोई राजनीतिक संगठन काम नहीं करना है। मतलब हम संविधान के प्रस्तावना को देखते हैं तो प्रस्तावना में लिखा है कि भाई इस देश में सबको अपनी अपनी धर्म संस्कृति के संरक्षण और संवर्धन करने का अधिकार है। हम वही चीज़ कर रहे हैं, फिर भी हमारी अपनी भाषा और संस्कृति को ख़त्म करने के लिए जो रणनीति बनाया जा रहा है, चाहे वो कांग्रेस के नाम पे हो, चाहे भाजपा के नाम से हो या अन्य पार्टी के नाम से हो, ये सारी परिस्थितियों को देखते हुए मुझे लगता है कि Gondwana Gantantra Party इन सारे मुद्दों पे काम करने के लिए, साथ ही साथ राजनीतिक काम जो सार्वजनिक काम है, जो विकास की बात करते हैं, जो शिक्षा की बात करते हैं, जो हम प्रशासनिक बात करते हैं, ये सारी चीज़ों के लिए Gondwana Gantantra Party बहुत ही अच्छा प्लेटफॉर्म है हम युवाओं के लिए। तो मैं निवेदन करता हूँ कि जितने भी छत्तीसगढ़ के या देश के तमाम युवा हैं जो राजनीति में जाना चाहते हैं और एक प्लेटफॉर्म ढूंढ रहे हैं, उनके लिए सबसे अच्छा अवसर Gondwana Gantantra Party के रूप में आप लोगों के बीच में प्लेटफॉर्म है। युवा मोर्चा Gondwana Gantantra Party India आप सबका हार्दिक स्वागत भी करता है, करता, करती है।
ये आज हम Gondwana Gantantra Party के विस्तार के लिए और Gondwana Gantantra Party के जो उद्देश्य है, दादा हीरा सिंह मरकाम का जो एक गोंडवाना के प्रति जो दर्शन रहा है, उसको बताने के लिए हम लोग समय समय पे लाइव भी होंगे। गोंडवाना जो नाम है और Gondwana Gantantra Party पार्टी जो बना है, उसको हमारे अपने लोगों ने या कहें कि जितने भी राजनीतिक संगठन के लोग हैं, वो तोड़ने के लिए कई ठो ऐसे संगठन बीच बीच में बनवाते जा रहे हैं। हमारे बीच के लोगों को ही गोंडवाना के जो शाब्दिक अर्थ है, गोंडवाना की जो परिभाषा है, उसको बताने में अक्सर मतलब गलत तरीके से उसको पे, पेश कर रहे हैं। गोंडवाना कोई जात का नाम नहीं है, गोंडवाना एक व्यवस्था है, गोंडवाना इस धरती का नाम है, गोंडवाना पांच खंड भूखंड का नाम है। यानी आज हम युवाओं को समझना पड़ेगा, अगर हम शिक्षित और अपने आप को शिक्षित मानते हैं, अपने आप को आ, या कहें आधुनिक मान रहे हैं, तो आप लोगों को अवगत करा दूं कि इस जो गोंडवाना शब्द पे आप लोगों को कम से कम जानकारी लेना है। आज तो एक मीडिया आ गया है, एंड्रॉयड मोबाइल आ गया है और मीडिया के माध्यम से हम लोगों को आ, मोबाइल के माध्यम से माध्यम से गूगल सर्च करें तो तमाम जो हमारे गोंडवाना शब्द की जो परिभाषा गलत तरीके से जो लोग पेश कर रहे हैं वो क्लियर हो जाएगा। आज लॉकडाउन के बाद, लंबे अरसे के बाद हमने छत्तीसगढ़ के तीन जिला में दौरा का कार्यक्रम बनाया है। कांकेर से हमने 16 तारीख को कवर्धा ज़िले के लिए निकले थे। कवर्धा ज़िला में भी Gondwana Gantantra Party युवा मोर्चा के कर्मठ कार्यकर्ताओं से मुलाकात किए और वहाँ पर एक नया ऊर्जा के साथ जिला अध्यक्ष का नियुक्ति भी हुआ। कवर्धा में बैठक हुआ, अच्छा बैठक हुआ, लोगों से बातचीत हुई और Gondwana Gantantra Party में आने के लिए काफ़ी युवा लोग आ रहे हैं, बैठे भी थे। उसके बाद 18 तारीख को हमने डोंगरगढ़ के लिए प्रस्थान किया। डोंगरगढ़ में से दुर्ग में एक बैठक था, जहां पे कल तीन बजे दिन में बैठक हुआ, काफ़ी अच्छा चर्चा हुआ। Gondwana Gantantra Party को लेकर जो लोगों में एक भ्रम फैलाया जा रहा है या कहें गोंडवाना शब्द पे जो भ्रम फैला रहे हैं, उसी के लिए हम निकले हुए हैं। और गोंडवाना गणतंत्र पार्टी की जो उद्देश्य है, गोंडवाना गणतंत्र पार्टी जो युवा मोर्चा है, वो किस टाइप के काम करता है, कैसा काम करता है, उस पर कल अच्छा चर्चा हुआ। फिर पुनः हम डोंगरगढ़ के लिए आए और रात्रि विश्राम किए। और कल चूँकि डोंगरगढ़ का टीम है, गोंडवाना गणतंत्र पार्टी का टीम है, काफ़ी अच्छा टीम है, स्ट्रांग टीम है। और वहाँ पर डोंगरगढ़ में भी बैठ के हम लोगों ने युवा मोर्चा के कार्यकर्ताओं के साथ आने वाला समय में पार्टी का विस्तार और पार्टी के जो का, कार्य है उसको सभी लोगों के बीच में कैसे ले जाएं, राजनीतिक रूप से हम गोंडवाना युवा मोर्चा को कैसे अपने छत्तीसगढ़ में स्थापित करें, इस पर चर्चा हुआ। और आज डोंगरगढ़ से नौ बजे के आसपास हम लोग मानपुर मोहला के लिए निकलेंगे, जहां पर राजनांदगांव जिला है, जहां मानपुर मोहला ब्लॉक, जहां पेशा कानून पर एक कार्यशाला रखा गया है, आ, वहाँ के लिए अभी निकलेंगे। और निश्चित ही संविधान में कई ऐसे व्यवस्थाएं हम लोगों को दिया गया है, उस व्यवस्था पर परिचर्चा चर्चा होता है। कई ऐसे संगठन बने हैं, मैं पूर्व में भी कहा हूँ, लेकिन जो इम्प्लीमेंट या कहना चाहिए जो ज़मीनी हकीकत है काफ़ी कोसों दूर है। इसलिए हमको लगता है कि अब राजनीतिक स्तर पर और राजनीति करते हुए इम्प्लीमेंट करवाने की ज़रूरत है। संविधान में तो हर चीज़ हमारे हक में, हमारे अधिकार के लिए संवैधानिक व्यवस्था दिया गया है, लेकिन उस व्यवस्था पर इम्प्लीमेंट नहीं हो रहा है। इसलिए गोंडवाना गणतंत्र पार्टी का ये मानना है, युवा मोर्चा का ये मानना है कि हमको राजनीतिक रूप से ज़्यादा से ज़्यादा जुड़कर काम करने की ज़रूरत है। और तो अभी हम बारह बजे के बारह बजे का समय है, मानपुर मोहला में रहेंगे, जहाँ पे वहाँ के गांव, ग्राम सभा, गांव के गणतंत्र व्यवस्था के मानने वालों के बीच में हम बैठेंगे। और गोंडवाना गणतंत्र पार्टी हमेशा यही काम करते आ रहे हैं। दादा हीरा सिंह मरकाम के मार्गदर्शन में हमेशा युवा लोग ये काम करते आ रहे हैं। क्योंकि अभी मुझे लगता है छत्तीसगढ़ में जो वन अधिकार अधिनियम पर काम करने की जो मंशा कांग्रेस सरकार दिखा रही है, वो निश्चित ही गोंडवाना गणतंत्र पार्टी का पिछला विधानसभा का दबाव कहूँगा मैं, जिसके चलते सरकार वन अधिकार अधिनियम पे सामुदायिक दावा और व्यक्तिगत दावा देने की तो बात कर रहा है, लेकिन जो चीज़ हम चाहते हैं, जो चीज़ संविधान या जो चीज़ वन अधिकार अधिनियम में लिखा हुआ है, वो है गांव को जंगल, नदियाँ, यूँ कहें तो गांव का जो सीमा है, गांव का जो सामुदायिक दावा है, वो सबको गांव को सौंपने का जो काम है वो सरकार नहीं कर रहा है। चूँकि मैं एक जिला पंचायत सदस्य हूँ, जनप्रतिनिधि हूँ, तो मुझे मालूम है। और काफ़ी हद तक इस पर डिस्कशन भी हो रहा है, पेशा कानून पर भी हो रहा है। अभी बोधघाट परियोजना का भी मामला है, वो उस पर भी मैं अपनी बात रखा था और अभी इकतीस तारीख को वहाँ भी है। तो ऐसे हम गोंडवाना गणतंत्र पार्टी के जो युवा मोर्चा के कार्यकर्ता हैं, जो संवैधानिक जानकारी लेकर लोगों के बीच में जाकर बात रख रहे हैं, तो मुझे नहीं लगता कि बिना राजनीतिक किए हम अपने संवैधानिक अधिकार को लोगों के बीच में ले जाकर संवैधानिक अधिकार उनको दिला सकते हैं। तो साथियों, मेरा आप सभी से निवेदन है कि ज़्यादा से ज़्यादा मेरी बातों को Gondwana Gantantra Party युवा मोर्चा India की बातों को शेयर करें, लाइक करें, ताकि हम आ, आपके लाइक कमेंट्स को समझ सकें, जानें और उस पर काम करें। क्योंकि मूल निवासियों का जो एक प्रकार से जल जंगल ज़मीन के लिए जो राजनीतिक संगठन बना है, संस्कृति, भाषा और यहाँ के जो सभी मूल मूल निवासियों के लिए जो पार्टी बना है, वो मुझे लगता है Gondwana Gantantra Party है। दादा मरकाम का एक संदेश रहा है, मैं उस संदेश को कहना चाहूँगा, मानव मानव एक समान, सबको शिक्षा सबको काम, यह है Gondwana Gantantra Party का संदेश है कि सभी लोगों को शिक्षा, सभी लोगों के हाथ में रोज़गार होना चाहिए, दादा का संदेश रहा है। इसी संदेश को लेकर हम आगे बढ़ते रहेंगे और बढ़ते जाएंगे। इसी उम्मीद के साथ मैं आप सबसे विदा लेना चाहूँगा। आप सबको सेवा जोहार करना चाहूँगा। सादर सेवा जोहार, जय सेवा, जय गोंडवाना।